नमस्क्राइब सातियों स्वागते आपका इस वीडियो में इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं कि स्सी सीजल में से इतने सवाल आते हैं तो जो आपका वीक पॉर्षन है उसे आप पहले कर लो और वीक पॉर्षन से ज़्यादा जरूरी यह है कि सबसे ज्यादा सवाल कहां समसे जाए सभसे जाए जो सवाल आ रहे हैं उससे आप बहतर कर लो ठीक है तो चलिए शुरू करते सबसे पहला है हमारा मेस में जो टोपिक पहला है मारा वह परसेंटेज मेंट नवाव पूचिते और टोटल शिप्ट कितनी होए थी चाल मझला एवरेज कितना निखल क्या है हमारे पास में 1.5 इसका मतलब क्या है कि कि सिफ्ट में एक एक सवाल तो हर सिफ्ट में था लेकिन किसी किसी में किया था दो सवाल भी पोचा था अगला topic है ratio and proportion ratio and proportion से 3 question आये थे average .75 का इसका मतलब क्या होगा कि 3 shift में एक एक सवाल आये था और किसी में एक भी नहीं आये था एक shift में एक भी सवाल नहीं था अगला है mixture relegation mixture relegation से 4 सवाल थे average 1 का उसके बाद है average average से 5 सवाल थे हमारा profit and loss से 9 सवाल मतलब 2-2 सवाल तो हर shift में आएंगे ही आएंगे arithmetic का सबसे important chapter ही profit and loss जैसे pre में भी 2 सवाल fix है means में 2 सवाल तो आते ही है और किसी shift में 3-3 सवाल भी आये थे ठीक है अगला topic time and work है time and work से 5 सवाल आये थे simple interest और compoundation दोनों के 8 सवाल थे simplification थे 6 सवाल थे number system lc mcf के 9 सवाल थे algebra के 6 trigonometry के 11 सवाल थे geometry के 12 सवाल थे mensuration के 13 इस बार mensuration का weightage थोड़ा बढ़ गया था geometry से भी ज़्यादा सवाल आये थे 13 सवाल आये थे total coordinate geometry लगबख हर shift में कुचा था किसी किसी shift में नहीं पूचा अक्सर बच्चे coordinate geometry को ignore कर देते लेकिन उससे बहुत ही सवाल आयता लेकिन अगर आपको basic concept नहीं पता तो सवाल सवाल हो चाहे कटीन हो आपसे बने गाई नहीं इसलिए coordinate geometry को भी एक बार एक rating मारके चले जाए उसके बाद जो नया portion 8 वाया हमारा उसके जीएस का जीएस में इस बार एस्टेटिक जीके से मेंस मेंस कोई सवाल ले था डायरेक्ट उन्होंने पूच्छा था biology chemistry physics convix geography history quality और करेंट अपैस तो सबसे जो important हमीशे केते हैं प्रीमे भी geography history quality तिनों बहुती important है सबसे जाता सवाल पूचे जाते हैं उसके बाद science भी इस बार बहुती important चीज़ होगे पहले भी था लेकिन प्रीमें इतने सवाल चार्वा सवाल बनते थे इनसे तो रजवाद पूच रहा है ठीक है अगला जो portion है हमारा वह है English तो English का जैसे कि आप देख पार है वर वर सब्रेटिशन से 8 सवाल ते spelling error से भी 8 सवाल थे synonym से 4 एंटो नेम से भी 4 एडियन से 8 सवाल थे एंटो नेम से 8 सवाल थे error correction से 8 सवाल थे error detection से 4 सवाल थे feeling the दबेंग से से beat सवाल close state से 16 सवाल active passive से 12 नर्रेशन से 12 जंबल से सवाल और आर्ची से 48 इस बार जो कोंप्रियंशन पर English में सबसे ज्यादा ध्यान दिया गया है grammar का इतना दिकोटिंग से 11 लेटर सीरीस से 4 नंबर सीरीस से भी 4 वेंड डाइग्राम से 5 सवाल थे एन इकुलेटिस से 9 सवाल थे mathematical operation से 8 odd one out से हमारे 4 सवाल थे उसके बाद जिसे word के उपर होता है odd one out वैसे नंबर के उपर भी होता है odd one out तो उससे 4 सवाल थे हमारा सब्सक्राइब से 15 सवाल थे हमारा सिलोक्स से 5 सवाल से 11 सवाल और completion of figure से कितने सवाल थे चार ठीक है तो हमारे साथ या सो सवाल ज्यादा ज्यादा इसे ज्यादा प्रेक्टिस मत कीजिए नहीं कुछ मेंस बेश खरिजने की जरूरत नहीं बसकाले प्रेक्टिस करते रहे हैं ठीक है मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए थेंक्यों धन्यवाद टिक है